नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज आप लोगों ने इतिहास विषय का चौथा टेस्ट दिया और इसके साथ SALTNAT CAL और BHAGTI ANDOLAN पूर्ण रूप से खत्म हो जाता है। इसके बाद जो अगला टेस्ट होगा सोमवार को आप लोग का, वो होगा आपका मुगल काल से। तो चलते हैं, जो आपने टेस्ट दिया इसको हल करते हैं। इसमें हमारा पहला प्रश्न है कि जौनपुर नगर की स्थापना किसने की थी? जौनपुर नगर की स्थापना की थी फिरोज शाह तुगलक ने, ठीक है। फिरोज शाह तुगलक का एक चचेरा भाई था मोहम्मद बिन तुगलक, जिसे जूना खा या जौना खा कहा था, कहा जाता, ठीक है। इसी ने एक लकड़ी का महल बनवाया था जिसके नीचे दबकर और गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो गई थी, ठीक है। गयासुद्दीन तुगलक वही शासक था जिसने तुगलक वंश की स्थापना की थी और मोहम्मद बिन तुगलक ने एक महल बनवाया था लकड़ी का, उसी के नीचे उसकी दबके मृत्यु हो गई, ये भी आप जान लीजिए। तो फिरोज शाह तुगलक ने जौनपुर शहर नगर की स्थापना की थी अपने चचेरे भाई मोहम्मद बिन तुगलक या जूना खा या जौना खा की याद में, ठीक है। बहलोल लोदी कौन था इसमें? बहलोल बहलोल लोदी जो था वो लोदी वंश का संस्थापक था, ठीक है, ये लोदी वंश का संस्थापक था। हमारा अगला प्रश्न है कि कश्मीर राज्य का, कश्मीर का शासक जो कश्मीर का अकबर नाम से जाना जाता है वह कौन है, ठीक है। ये है जैनुल आबदीन, ठीक है, जैनुल आबेदीन, इसे कश्मीर का अकबर कहा जाता है। तो कश्मीर का अगर इसे अकबर कहा जाता है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ कारण होगा। क्यों? क्योंकि यह जो था ये धार्मिक दृष्टि बहुत ही सहिष्णु था, ठीक है। इसने सब सर्वप्रथम जजिया कर को समाप्त किया था, जैनुल आबेदीन ने जजिया कर समाप्त किया था। गाय की हत्या पर इसने प्रतिबंध लगा दिया था, ठीक है। गाय के हत्या पर भी इसने प्रतिबंध लगा दिया था। जितने हिंदू मंदिर तोड़े गए थे इसको भी इसने फिर मरम्मत कराने का काम किया था, तो इसलिए इसे कहा जाता है कश्मीर का अकबर, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि बहमनी राज्य की स्थापना की थी, बहमनी राज्य की स्थापना किसने की थी? तो बहमनी राज्य की स्थापना की थी अलाउद्दीन हसन ने, ठीक है। बहमनी राज्य की स्थापना अलाउद्दीन हसन ने की थी, इसी को कहा जाता है हसन गंगू के भी नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसको हसन गंगू के नाम से भी जाना जाता है। अगर ये जानना चाहे कि किस सन में, तो तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में इसने बहमनी राज्य की स्थापना की थी और राजधानी इसने रखी थी अपनी गुलबर्गा, ठीक है, और राजधानी बनाई थी इसने गुलबर्गा। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित मुस्लिम शासकों में से किस एक को उसकी धर्मनिरपेक्षता में आस्था के कारण उसकी मुस्लिम प्रजा जगत गुरु कहते थे, ठीक है। ये था आदिल शाह द्वितीय, ठीक है, इब्राहिम आदिल शाह के नाम से भी जाना जाता था। ये इसको उसकी प्रजा जगत गुरु कहती थी, ठीक है। यह बहुत ही विद्या प्रेमी था, ठीक है, विद्या का संरक्षक करता था, निर्धनों का मित्र भी कहा जाता था, ठीक है। इसलिए इसे अब अबला बाबा की उपाधि भी दी गई थी, ठीक है। इब्राहिम आदिल शाह को अबला बाबा की भी उपाधि दी गई थी क्योंकि ये निर्धनों की का मित्र था, ठीक है। तो इस कारण इसे जगत गुरु की उपाधि दी गई। वह युग में सही सही सुमेलित नहीं है, पूछ रहा है इनमें से कौन सा युग सही रूप से सुमेलित नहीं है। पहला बाज बहादुर, ठीक है, मालवा, ये आपका सही है, ठीक है, बाज बहादुर मालवा ये आपका सही है। कुतुब शाह गोलकुंडा, ठीक है, कुतुब शाह गोलकुंडा ये भी आपका सही है। सुल्तान मुजफ्फर शाह गुजरात ये भी सही है, ठीक है। यहाँ यहाँ यूसुफ आदिल शाह अहमदनगर, यूसुफ आदिल शाह यहाँ का शासक नहीं, यह बीजापुर का था, ठीक है। यूसुफ आदिल शाह अहमदनगर का नहीं था, ये बीजापुर का था, ठीक है। गोलकुंडा को इस समय किस नाम से जाना जाता है? हैदराबाद, ठीक है। गोलकुंडा को इस समय किस नाम से जाना जाता है? हैदराबाद, ये भी आप याद रखना। अगला प्रश्न है कि द्वार समुद्र किस राजवंश की राजधानी थी, ठीक है। द्वार समुद्र किस राजवंश की राजधानी थी? ये होस्याल वंश की राजधानी, द्वार समुद्रम, ठीक है, ये होस्याल वंश की राजधानी है। द्वार समुद्र को इस समय अब क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है हैले बिडू। द्वार समुद्र का अब क्या नाम है? हैले हैले बिडू, ठीक है, ये याद रखना, ये कई बार पूछा जा चुका है, हैले बिडू, ठीक। द्वार समुद्र का इस समय नाम है हैले बिडू, ठीक। और इसी प्रकार आपके गोलकुंडा का क्या नाम है इस समय? हैदराबाद, ठीक है, हैदराबाद। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से किस स्मारक में वह गुंबद है जो संसार के विशालतम गुंबदों में से एक है, ठीक है। शेर शाह का मकबरा सासाराम। देखिए पहली बात ये कि यहाँ जितनी चीज़ें लिखी हैं सब सही है। अगर पूछा जाए सासाराम में किसका मकबरा है तो शेर शाह का, ठीक है। जामा मस्जिद दिल्ली में है, गयासुद्दीन तुगलक का मकबरा मकबरा दिल्ली में, ये सब बातें सही हैं। गोल गुंबद बीजापुर में है, ठीक है, गोल गुंबद कहाँ है? बीजापुर में, ये भी बात सही है। लेकिन यहाँ पूछा है किस किस गुंबद को संसार का विशालतम गुंबद कहा जाता है, तो ये गोल गुंबद बीजापुर का, ठीक है, गोल गुंबद बीजापुर इसे विशालतम गुंबद कहा जाता है, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है कि गुजरी महल, ठीक है, गुजरी महल किसने बनवाया था? ये बनवाया था आपके अकबर के सेनापति मान सिंह ने, ठीक है, मान सिंह ने बनाया था, ये अकबर के सेनापति, इन्होंने गुजरी महल बनवाया था। अगला प्रश्न है दक्षिण भारत के पोलीगार कौन थे? दक्षिण भारत के जो पोलीगार थे ये क्षेत्रीय प्रशासकीय और सैन्य नियंत्रक थे, ठीक है। जो, जो पोलीगार थे दक्षिण भारत के, उनको क्षेत्रीय प्रशासकीय और सैन्य नियंत्रक कहा जाता था, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है भक्ति संस्कृत का भारत में पुनर्जन्म हुआ, ठीक है, भक्ति संस्कृत का ये पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में, ठीक है। पंद्रहवीं शताब्दी कहने का मतलब हो गया 401 से लेके चौदह सौ एक से लेकर चौदह सौ निन्यानवे, ठीक है। उसी के बाद सोलहवीं पंद्रह सौ एक से लेकर पंद्रह सौ निन्यानवे, ये हो जाएगा पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी। यही काल था जब भक्ति संस्कृत भारत का भारत में पुनर्जन्म हुआ था, फिर से जन्म हुआ था। अगला प्रश्न हमारा है कि कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति से उसका धर्म, संप्रदाय या जाति ना पूछे, यह कथन किसका है? यह कथन है रामानंद का, ठीक है। यह कथन किसका? रामानंद। और कबीर किसके शिष्य थे? रामानंद के, ठीक है। कबीर किसके शिष्य थे? रामानंद के। और रामानंद जी का जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म हुआ था प्रयाग में, ठीक है। रामानंद जी का जन्म प्रयाग में हुआ था। इन्होंने अपने जो उनके उपदेश थे, उसके अपने उपदेश थे, संदेश थे, उसको प्रचार करने के लिए इन्होंने हिंदी भाषा का चुनाव किया था, ठीक है। इसने किस भाषा का चुनाव किया था? हिंदी भाषा का इन्होंने चुनाव किया था, ठीक। अगला प्रश्न हमारा है कि असम एवं कूच बिहार, ठीक है, असम एवं कूच बिहार में वैष्णव धर्म का परिवर्तन किसने किया? ठीक है, ये किया था शंकर देव ने, ठीक है। असम और कूच बिहार में वैष्णव धर्म का जो परिवर्तन था, प्रचार प्रसार था, ये किया था शंकर देव ने। हमारा अगला प्रश्न है, कबीर एवं धर्मदास के मध्य संवादों का संकलन का शीर्षक है। देखो, साखी शब्द रमैनी, ठीक है, साखी शब्द रमैनी जो कबीरदास की रचनाएं हैं, इन सभी को संकलित किया गया है बीजक में, ठीक है। साखी शब्द रमैनी कबीरदास की रचनाएं हैं, इन सबको बीजक में क्या संकलित किया गया। लेकिन अगर पूछा जाए कबीरदास और धर्मदास के मध्य जो संवाद हुए थे वो कहाँ है? वो अमर मूल में है, ठीक है। कबीरदास और धर्मदास के बीच जो संवाद हुआ था वो अमर मूल में है। कबीरदास की अगर जन्म की बात की जाए तो इनका जन्म वाराणसी के लहरतारा के पास हुआ था, ठीक है। ये कहा जाता है कि इनकी माता जो थी ये विधवा ब्राह्मणी थी, उन्होंने लोक लज्जा की डर से इनको एक तालाब के किनारे लाके रख दिया था। फिर दो जुलाहे थे, नीरू और नीमा, इन्होंने उनको उठाया, इनका पालन पोषण किया, ठीक है। इस प्रकार कबीरदास पैदा एक ब्राह्मण के घर में हुए, ठीक है, लेकिन उनको पालन पोषण नीरू नीमा नामक दो जुलाहों ने किया, ठीक है। ये निरंकार ब्रह्मा को मानते थे। ये जात पात, अवतारवाद, बाह्य आडंबर, मूर्ति पूजा, कर्मकांड, इन सबसे ये दूर रहते थे। इनका विश्वास था एकेश्वरवाद पे और निरंकार ब्रह्म की ये उपासना करते थे, ठीक है। इनकी भाषा अगर पूछी जाए तो इनकी भाषा क्या है? सदुखड़ी। इनकी जो मृत्यु हुई थी ये मगहर में हुई थी, ठीक है। इनकी जो मृत्यु हुई थी वो मगहर में हुई थी। ये कबीरदास के पूरे जीवन परिचय है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, ये आपका हो जाएगा अमर मूल, इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, मलूक दास एक संत कवि थे, ठीक है। मलूक दास कहाँ के संत कवि थे? ये कड़ा के थे, ठीक है, कड़ा के थे। अलाउद्दीन खिलजी ने अपने ससुर को कहाँ मारा था? ये कड़ा इलाहाबाद के पास, कड़ा के पास इन्होंने मारा था, ठीक है। ये और मलूक दास जो थे वो भी कड़ा के निवासी थे। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालानुक्रम है? कौन सा एक सही कालानुक्रम है? ठीक है, तो इसमें अगर काल को अनुक्रम देखें, सबसे पहले अगर आएंगे तो इसमें आ जाएंगे रामानुज, ठीक है, सबसे पहले आ जाएंगे इसमें रामानुज, उसके बाद चैतन्य, फिर शंकराचार्य। तीसरा ऑप्शन इसमें नहीं, पहला आंसर शंकराचार्य, फिर रामानुज, फिर चैतन्य, ठीक है। शंकराचार्य, रामानुज और चैतन्य, हमारा पहला ऑप्शन इसमें सही होगा, ठीक है। पहला ऑप्शन इसका सही है कि शंकराचार्य सबसे पहले, फिर उसके बाद रामानुज, फिर चैतन्य, ये काल क्रम के अनुसार सही है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से भक्ति संतों का सहित तैथिक कालानुक्रम कौन है, ठीक है। ये जो भक्त संत हैं इनका सही कालानुक्रम कौन सा है? तो सबसे पहले अगर इसमें देखिए तो कबीर तेरह सौ अट्ठानवे से पंद्रह सौ अठारह, तेरह सौ अट्ठानवे पैदा पंद्रह सौ अठारह तक ये कबीर हो गए। और फिर उसके बाद बारी आती है गुरु नानक का, फिर चैतन्य का, फिर मीराबाई, ठीक है। गुरु नानक, चैतन्य, मीराबाई, इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो रहा है? कबीर, गुरु नानक, चैतन्य, मीराबाई, पहला ऑप्शन इसमें सही है, ठीक है। कबीर सबसे पहले कबीर आए, फिर गुरु नानक आए, फिर चैतन्य आए, फिर उसके बाद मीराबाई आई, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ईश्वर केवल मनुष्य के सद्गुणों को पहचानता है तथा उसकी जाति नहीं पूछता। आगामी दुनिया में कोई जाति नहीं होगी, यह सिद्धांत किस भक्ति संत का है? ये गुरु नानक ने कहा था, ठीक है। गुरु नानक ने यह बात कही थी कि आगामी दुनिया में कोई भी जाति नहीं होगी, ठीक है। और गुरु नानक की अगर हम जन्मस्थली की बात करें तो गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? ननकाना साहिब, ठीक, तलवंडी नामक ग्राम था, ठीक है, और जिसको आप किस नाम से जाना जाता है? ननकाना साहिब। गुरु नानक का जन्म तलवंडी नामक ग्राम में हुआ था, जिसे अब ननकाना साहिब के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और इन्होंने इन्होंने सिख धर्म की स्थापना की, ठीक है, इन्होंने सिख धर्म की स्थापना की तथा गुरु नानक सूफी संत बाबा फरीद से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे, ठीक है। गुरु नानक ने सिख धर्म की स्थापना की तथा ये बाबा फरीद से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। गुरु नानक के बारे में एक बात और है, इन्होंने पूरे भारत का पांच बार भ्रमण किया था, जिसे उदासीस कहा जाता है, ठीक है। पांच बार इन्होंने भ्रमण किया था, जिसे उदासीस कहा जाता है। अगला प्रश्न हमारा है कि प्रसिद्ध भक्त कवयित्री मीरा के पति का नाम था, ठीक है। मीरा के पति का नाम क्या था? राजकुमार भोजराज, ठीक है। मीरा के पति का नाम क्या था? राजकुमार भोजराज। राणा रतन सिंह कौन थे? ये रानी पद्मावती के पति थे, ठीक है। रानी पद्मावती के जो पति थे वो राणा रतन सिंह थे और मीराबाई के पति राजकुमार भोजराज थे, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सुमेलित नहीं है, ठीक है। नामदेव एक दर्जी थे, ये बात सही है। कबीर एक जुलाहा थे, ठीक है, पैदा तो हुए थे, कहा जाता है कि एक ब्राह्मण के कोख से, लेकिन ये इनकी जो पालन पोषण हुआ एक जुलाहे के घर हुआ, तो इनको जुलाहा ही माना जाता है। रविदास एक मोची थे, ठीक है, सेना धोबी नहीं, ये एक नाई थे, ठीक है, ये सेना क्या क्यों थे, एक नाई थे। अगला प्रश्न हमारा है कि रामचरितमानस नामक ग्रंथ के रचयिता थे। रामचरितमानस किसने लिखा था? ये गोस्वामी तुलसीदास ने लिखा था, ठीक है। रामचरितमानस किसने लिखा था? गोस्वामी तुलसीदास। वाल्मीकि ने क्या लिखा था? इन्होंने संपूर्ण रामायण लिखी थी, ठीक है। तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखी थी, लेकिन अगर संपूर्ण रामायण की बात कही जाए तो वाल्मीकि ने लिखी थी, ठीक है, संपूर्ण वाल्मीकि ने। सूरदास, सूरदास की रचनाएं सूरसागर, सूरसरावली, साहित्य लहरी, ये सब किसकी रचनाएं हैं? सूरदास की। अगर वेद व्यास की, इन्होंने वेद लिखे थे, ठीक है। तो इस प्रकार सबकी रचनाएं हो गई। तो रामचरितमानस किसने ग्रंथ किसने लिखा था? तुलसीदास। अगर रामायण पूछी जाए तो वाल्मीकि, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत में चिश्तिया संप्रदाय का प्रथम सूफी संत था, ठीक है। चिश्तिया संप्रदाय के प्रथम सूफी संत जो थे ये थे SEKH MUNIDEEN CHRISTI, ठीक है, SEKH MUNIDEEN CHRISTI, ये चिश्तिया संप्रदाय के प्रथम सूफी संत थे, ठीक है। और कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इन्हीं के नाम पर कुतुब मीनार की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी, ठीक है। कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर कुतुब मीनार की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती शिष्य थे। ख्वाजा मोइनुद्दीन जो चिश्ती थे ख्वाजा उस्मान हारूनी के शिष्य थे, ठीक है, ख्वाजा उस्मान हारूनी के शिष्य थे, ख्वाजा उस्मान हारूनी, ठीक है। यहाँ पे जो मैंने चौथा ऑप्शन शेख मोइनुद्दीन चिश्ती दिया है, ये शेख मोइनुद्दीन चिश्ती और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती दोनों एक ही, मैंने केवल आपको बेवकूफ़ बनाने के लिए ऑप्शन डाला था, ठीक है। और बाप शेख निजामुद्दीन औलिया जो थे ये बाबा फरीद के शिष्य थे, ठीक है। अगर पूछा जाए शेख निजामुद्दीन औलिया किसके शिष्य थे, ये किसके शिष्य थे? बाबा फरीद के, ठीक है, ये बाबा फरीद के शिष्य थे, ठीक। अगला प्रश्न हो गया हमारा, निम्नलिखित में से किसे भारत का सादी कहा जाता है, ठीक है, किसे भारत का सादी कहा जाता है? ये कहा जाता है आपका अमीर हसन को, ठीक है, अमीर हसन को भारत का सादी कहा जाता है क्योंकि इन्होंने बहुत ज़्यादा गजलों गजल गाए हैं, ठीक है, उच्च उच्च गजलें इन्होंने गाई हैं, इसलिए इनको भारत का सादी कहा जाता है, ठीक है। अमीर खुसरो को भारत का तोता कहा जाता है, ठीक है। और शेख निजामुद्दीन औलिया ये किसके शिष्य थे? ये बाबा फरीद के शिष्य थे, ठीक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस किसे शेख उल हिंद की पदवी प्रदान की गई थी, ठीक है। शेख उल हिंद की पदवी प्रदान की गई थी शेख सलीम चिश्ती को। कौन सा ऑप्शन इसमें है? चौथा, शेख सलीम चिश्ती, इनको शेख उल हिंद, ठीक है, शेख उल हिंद की पदवी प्रदान की गई थी, ठीक है। बाबा फरीद, बाबा फरीद के शिष्य कौन थे? इसको आप डिस्क्रिप्शन में आप लिख के नाम भेजेंगे, क्योंकि दो तीन बार हमने आपको बता दी। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनके नाम पे कुतुब मीनार की स्थापना हुई थी, ठीक है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो थे उन्होंने सबसे पहले चिश्ती संप्रदाय भारत में आया, ये अजमेर में जाके बस गए थे, ठीक है। अजमेर को भारत का मक्का भी कहा जाता है, ठीक है, अजमेर को भारत का मक्का भी कहा जाता है, ठीक है। मोइनुद्दीन चिश्ती के गुरु कौन थे? मोइनुद्दीन, मोइनुद्दीन चिश्ती के जो गुरु थे वो ख्वाजा उस्मान हारूनी थे, ठीक है, वो ख्वाजा उस्मान हारूनी थे, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित सूफीवाद के सिलसिलों में कौन संगीत के विरुद्ध था, ठीक है। ये जो नक्शबंदिया संप्रदाय है, ठीक है, नक्शबंदिया संप्रदाय ये संगीत के विरुद्ध था, ठीक है। ये बोलता था संगीत के द्वारा आप भगवान की तरफ नहीं जा सकते, लेकिन वहीं पे हमारे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती या ये कहते थे कि संगीत ही भगवान के पास या अल्लाह के पास जाने का एकमात्र रास्ता है, लेकिन नक्शबंदी संप्रदाय क्या कहती इसे नहीं मानती थी। निम्नलिखित शब्दों में से किसने कृष्ण को अवलिया का रूप दिया, ठीक है, किसने मतलब निम्नलिखित शब्दों में, यहाँ शब्द तो नहीं गलत हो गया, यहाँ संत होगा, ठीक है, संत, यहाँ संत होना चाहिए। तो संतों ने कृष्ण को अवलिया का रूप माना था, ठीक है, अवलिया का रूप माना था। इसका सही उत्तर होगा शाह मोहम्मद गौस, ठीक है, शाह मोहम्मद गौस ने भगवान श्री कृष्ण को अवलिया का रूप माना था। ये प्रश्न आप याद कर लीजिए क्योंकि ये बहुत बार परीक्षाओं में अलग अलग तरीके से पूछा गया, ठीक है, ये कई बार पूछा गया था, इसलिए आप इसे याद रखना, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है, बरहाम बारहमासा की रचना किसने की थी, ठीक है, बारह मासा की रचना किसने की थी? ये मलिक मोहम्मद जायसी ने की थी, ठीक है। ये पद्मावत का एक हिस्सा है, ठीक है, बारह मासा क्या पद्मावत का एक हिस्सा है, तो मलिक मोहम्मद जायसी ने इसकी रचना की थी। मलिक मोहम्मद जायसी की और रचनाएं जैसे पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, ठीक है। तो बारह मासा की रचना किसने की थी? मलिक मोहम्मद जायसी ने। ये पद्मावत का ही एक भाग है, ठीक है, ये पद्मावत का ही एक भाग है। अगला प्रश्न है, ईसाइयों का गुड फ्राइडे क्यों मनाया जाता है, ठीक है, ईसाइयों का गुड फ्राइडे क्यों मनाया जाता है? तो इसी दिन ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था, ठीक है, इसी दिन ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था, इसलिए वो लोग क्या मनाते हैं? Good Friday. और ईस्टर त्यौहार क्यों मनाते हैं? ईस्टर त्यौहार इसी दिन ईसा मसीह को पुनर्जन्म हुआ था, ठीक है, जब ईसा मसीह का पुनर्जन्म हुआ तो उसी को ईस्टर के रूप में मनाया जाता है, ठीक है, ईस्टर के रूप में मनाया जाता है। तो इस प्रकार आज जो आप लोगों ने टेस्ट दिया उसके सभी प्रश्नों की व्याख्या हो गई और हम अब अगले टेस्ट जो आप लोग देंगे तो उसकी व्याख्या करेंगे। तो आप लोग को कुछ चीज़ें और बताना चाहूँगा, जो लोग अभी हमारे टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं, जो टेस्ट नहीं दे रहे हैं, उनसे निवेदन है कि नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, आप उस लिंक को टच करके आप सीधे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं और रोज़ाना चार बजे टेस्ट दें, क्योंकि वहाँ पे टेस्ट देने वालों की संख्या दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। और ये आप लोगों का प्यार है कि हमें भी इससे ऊर्जा मिलती है और प्रतिदिन हम आपके लिए उसका वीडियो सलूशन ला के प्रोवाइड कराते हैं। तो आप लोग टेस्ट देते रहिए, ग्रुप अपने दोस्तों को जोड़ते रहिए और हम आपके लिए ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो बनाते रहेंगे। चलते हैं आज के लिए, नमस्कार।